गुर्मिंदर जी चुट्टियां तो दोर होंदा है लेकिन वकील देख देनी बहुत कट तो आनुवी चुट्टियां तो आना पे है ते चुट्टियूशन दे विच वी रना इलेक्षिना नू लेके चैप्टर नाइन इंट्रडूस कीता गया सी दोजार ते रहां दे विच जी बाद के भी ये एलेक्षिन दे उते पर्टिकलर प्रोसीजर जड़ा सी वो प्रिस्क्राइब कर देता गया हुन 5 साल दी टर्म कहत ओन तो बाद पंचायद दी नोटिफिकेशन होई है। जिदे विचके Nominition दा प्रॉसेस। उस तो बाद Scrutiny दा प्रॉसेस, विद्रॉल दा प्रॉसेस। ए सारे प्रॉसेस हो चुके हैं। इस स्टेज दे आके कई पेटिशना काफी तदाद देविज हाई कोट्स फाइल हो रही है ने जिनना देविज के जादा तर जेड़ा कारण है पेटिशन फाइल करन्दा ओ गलत नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट करन्दा या गलत नॉमिनेशन पेपर एकसेप्ट करन्दा है उना पंचेतां दे विच जड़ा पोल प्रॉसेस है वो स्टे कीता जानदा है इन दमीन बाइल ते अगली तरीक हो दी पाई है सोला अकुबर होगा उस तो बाद कल कुछ पटिशना मेंशन होई हैं सवान दी तदाद दे विच अज भी काफी पटिशना मेंशन होई हैं ते कल वालियां आज से लगियां जिदे विच के कोट ने क्या है कि भी हर केस जिड़ा है वो अपने आप दे विच एक पिकूलियर फैक्ट्स दे उत्ते केस है किसी केस दे विच कोई कागज नहीं लगा किसी केस जिच कोई सिगनेचर नहीं है किसी केस जिच कोई मार ताड़ दी allegation है किसी case इच लागत बाजी दी allegation है इनना किसां दे विच कोई भी general order पास नहीं किता जा सकता ता उनना ने ये सारियां petition रला के मंडे 14 तरीक ते रख दिती हैं क्योंके 15 तरीक दी polling है ते 14 तरीक नूँ इस case दे विच response असी भी सीख करांगे सरकार दा परपस ए है कि भी जित्ते तक हो सके ए इलेक्षना दे विच जड़ा public दा confidence है ओं maintain होना चाहिए गरी एक गल हो रहा है गरुमिंदर जी के जड़ा order आया ओ दे विच 16 डेट है क्या उननों तुसी पाईये कोई application प्रीपन करन दी हाँ असी ए चाहूंदे सी के भी जेड़े केसां दे विच स्टे होई है ओ केस भी जे इनना केसां दे नाल 14 नों सुने जान ते public दे mind दे विच पंचायत इलेक्षना नों लेके एक clarity हो जाएगी क्योंके नहीं तक ही होएगा कि कुछ पंचायता दे विच इलेक्षन स्टे रहेगी कुछ दे विच पोलिंग होएगी ओ दे नाल एक streamlining जेडी है सारे process दी वो मुश्किल हो जान दी है ओधा कारण एक होर भी है कि किसी पंच दे विच एक सरपंच है सत पंच ने ते पंच ने थे petition पाई ओ इलेक्षन स्टे होगी ते ओधे विच जड़ा पोलिंग स्टाफ है ओभी अगे वदन दे विच इना easy नहीं होंदा उना नों उना नों इक इलेक्षन पूरे पंच दी सरपंच दे पंचान दी कठे कराऊनी है तो इस करके असी ओधे विच एक प्रीपोल्मेंट दी अप्लिकेशन लगाई है जड़ी कोट ने जाज़त देती है कि ओवी मंडे नों लिस्ट किती जाए कि ओव 16 तो 14 ते केस प्रीपोल्में करके कठे सुन ले जाए जड़ा ओडर आया ओदे विच कहा गया कि जड़ी रिजेक्शन है क्योंकि जादा तर मामले रिजेक्शन देने अल वक वक ने वोटर लिस्ट डिलीट है या कि सिदे वार्ड चेंच हो गया लेकिन जादा मामले रिजेक्शन देने और जिनना तुसी देसा ग्राउंड ने कोट दे ओडर वीच इक टिपनी ये वी है कि जड़े रिजेक्शन दे ग्राउंड ने ओपंचाहिती एक्ट वीच एक्जिस्टी निकार देख तो ओजडिया सारिया चीजा ने ओविडेंस लीड करके इलेक्शन पटिशन हीच इग्जामिन कीतियां जा सकती हैं ने ओना चीजानू रिट पटिशन दे विच एक्जामिन करना दो सो चबबी दे थेले कोट दे लेई एनना मुनासिब नहीं है क्योंकि सुप्रीम कोट एक ह दिया है कि जदों constitution amend करके ए declaration दे दिती गई तो उस तो बाद judgments भी आ गई है कि election दे मामले दे विच पहँए वो पंचायद दी होए पहँए municipality दी होए कोटा इंटरफेर नहीं करन गियां election tribunal constitute करके ओना दे थेले ये dispute सेडिया ने ओ एड्जुडिकेट कीतियां जान गियां जिते तक नोटा दा सवाल है ओदे विच election commission of India दियां guidelines ने जिते वी एक contested election है ते candidates in fray हैगे ने ओथे ballot paper दे ओथे apart from the candidates in fray थेले एक separate column दे विच नोटा दा option देना जुरूरी है court ने एक clarification भी सीख कीती ते ओदे विच order दे विच भी उना ने note कीता के जिते अनपोजड election है ओथे नोटा दा option होना चाहिदा है के नहीं होना चाहिदा क्योंके नोटा भी candidate है सरकार इस चीज नो election commission of India दी guidelines देते हैं जदों examine कर दिये ते section 54 जड़ा state election commission act दा है वे केंदा है के जदों candidate एक होए ते seat एक होए after withdrawal and scrutiny ओ candidate नो तुसी fourth with elected declare करना है ओ कनून फॉलो करके ही इना candidates नो declared elected कीता गया है ते ओना दे उते नोटा दिया guidelines जड़िया ने ओ लगू नहीं हो दिया क्या विचार हैगा सुप्रीम कोट आगे जानदा चौदा नो जे प्रीपन होंदा है और जिसे हमने petition आदा लगाता दौर जा रही है और उस तलाव एक होर सवाल है के जदों ए शिकायता क्योंकि अपनी जड़ेंटमेंट है पहला election commission कोल जान देने एक बने होया सी गा ओथ तो नहीं आई है ताहीं अन्नी high court petition आगिया नहीं देखो आज court ने भी ये observe कीता है के भी रिट जड़ी है mandamus दी सीख करन तो पहला appropriate authority नो representation देनी एक लाजमी ज़रूरी गल है ते जादा तर रिटा दे बिच किसी ने भी representation मूव नहीं कीती सिद्धा high court दे बिच रिटा आई जिते के पंच तरीक नू ते सत तरीक नू सारा nomination withdrawal scrutiny दा process खतम हो चुका है ते 9 तरीक नू रिटा फाइल हो रही है ने election वर के matter दे विच ये तो साथा सोचना है के भी ये fence sitters ने जड़े के हून court दा order देखके ते हून रिटा लेके courtage आ रहे हैं ताकि similar order ले आजा सके ते सा सानू पूरा faith है ते असी अपना पक हाई court देगे रखांगे ते सानू ए पूरा एक कैलो के भी यकीन है कि भी हाई court इस मामले नू यकीनी तौरते legal तौरते resolve करेंगी क्या चोन टालन दा कोई विचार या जिद्धा थोड़ेनल सला भी होई होनी है भी इंगे ए जी कि आगए जिसा हमनों रिटान लगा तारा रही है ने पूरे पंजाब चा क्या चोन आगए टाले जा सकते सी अदे विच भी कोई विचार विमर्श होया ते ए कोई छोटिया मोटिया प्रटिशना नंबर्स जड़िया आई या ने एनना देनाल पूरे एलेक्शन प्रॉसेस दे उत्ते कोई फरक नी पैंदा ते सुप्रीम कोड जान दा कोई आगे है याली हाली साड़ा कोई है जै विचार नहीं है